जब कार की चाबी या इग्निशन की घुमाते हैं तो इससे थोड़ा सा करंट सोलेनॉइड कॉइल में जाता है। सोलेनॉइड अक्सर दो कॉइलों से बना होता है, जिन्हें पुल इन कॉइल और होल्ड इन कॉइल कहते हैं। होल्ड इन कॉइल का सिरा स्टार्टर मोटर की केसिंग से जुड़ा होता है, इसलिए करंट कार के फ्रेम से होता हुआ बैटरी में वापस जाता है। पुल इन कॉइल मुख्य आउटपुट सिरे से जुड़ी है। मज़बूत मैग्नेटिक फ़ील्ड बनाने के लिए दोनों कॉइलों को ऊर्जा दी जाती है। यह पिस्टन को पीछे खींचता है। और चूँकि कॉन्टैक्टर प्लेट मुख्य टर्मिनल से कनेक्ट है, पुल इन कॉइल के दोनों सिरों पर वोल्टेज समान हो जाता है। इस समय कॉइल के बीच वोल्टेज डिफरेंस न होने से कॉइल बंद हो जाएगी और उसमें कोई करंट नहीं बहेगा। पिस्टन को अपनी जगह बनाए रखने के लिए काफ़ी कम ऊर्जा लगती है, इसलिए होल्ड इन कॉइल चलती रहती है। पिस्टन जैसे ही पीछे जाता है, लीवर को खींचता है। लीवर पिवट पर घूमता है और इस गति को ड्राइव स्लीव में स्थानांतरित करके उसे आगे धकेलता है। यह जैसे ही आगे जाता है, पीनियन को थोड़ा सा घुमाता है, जिससे रोलर्स क्लच में लॉक हो जाते हैं और पीनियन को फ्लाई व्हील से जोड़ देते हैं। कॉन्टैक्टर प्लेट मुख्य टर्मिनल से कनेक्ट है और पुल एंड कॉइल को बंद कर देती है। अब कॉन्टैक्टर प्लेट से बहुत अधिक करंट बहेगा, जो मोटे तारों से होता हुआ ब्रश तक जाएगा। यहाँ से यह कम्यूटेटर प्लेट्स बहेगा और कॉइल से होता हुआ दूसरी कम्यूटेटर प्लेट्स और दूसरे ब्रश में जाएगा, जो कार के फ्रेम से ग्राउंड है। इसलिए करंट बैटरी में वापस लौट आएगा। कॉइल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड उत्पन्न करती है, जो स्थायी चुंबक या स्टेटर की फ़ील्ड वाइंडिंग से क्रिया करता है। इस पारस्परिक क्रिया से रोटर या आर्मेचर बहुत तेज गति और उच्च टॉर्क पर घूमता है। रोटर शाफ्ट को गति देता है, जो क्लच और पीनियन गियर के ज़रिए फ्लाई व्हील को घुमाता है। फ्लाई व्हील कंबस्चन की प्रक्रिया शुरू करता है। अंत में इंजन फ्लाई व्हील को स्टार्टर मोटर से अधिक तेज घुमाना शुरू कर देगा। इससे ओवररनिंग क्लच अनलॉक हो जाएगा और पीनियन गियर स्वतंत्र रूप से घूमने लगेगा। चाबी छोड़ देने पर सोलेनॉइड कॉइल को मिलने वाली ऊर्जा बंद हो जाती है और यह पिस्टन को छोड़ देता है। पीनियन गियर से फ्लाई व्हील को अलग करते हुए स्प्रिंग लीवर को पीछे धकेलती है। स्टार्टर मोटर को जाने वाला करंट रुक जाता है और कंबस्चन इंजन अपने आप चलता रहता है। ऑल्टरनेटर बैटरी को चार्ज कर देता है। इससे पहले हमने बताया कि कार बैटरी कैसे काम करती है। नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे रहा हूँ। ऑटोमोटिव इंजीनियरिंग के बारे में सीखते रहने के लिए ये वीडियोस देखें और मैं आपसे मिलूँगा अगले वीडियो में। हमें Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, LinkedIn और Engineering Mindset डॉट कॉम पर फॉलो करना न भूलें।